अब शो के कल की एपिसोड को देख लीजे जहां इश्रिता को लग रहा था कि वो सब कुछ ठीक कर देगी तो वहीं सिम्मी एक बार फिर से पहुच जाती है और वो सब के सामने ऐसा प्रूब कर देती है कि रमन पागल हो रहा है और वो चीजे भूणने लगा है तो वहीं आपने ये भी देखा कि कैसे इश्रिता अपने पती यानि की रमन को समालती है जिसके बाद अब आपको बता दे कि शो के आज के पिसोड में आप देखने वाले हैं कि इश्रिता की गारी का हो जाएगा ब्रेक फेल जहां सिम्मी पहुच जाएगी रमन को बताने और वो कर देगी रमन को एक बाद फिर से परिशान तो वहिए अप शो में भी देखने वाले हैं कि इश्रिता पहुच जाएगी भला आउस जहां मिसस भला उन से पूचते वी नुझरा आएगी जानने के लिए, सब्सक्राइब करना ना भूले हमारा चैनल, टॉपनीज जस्ट फर यू, टॉपनीज से काजल की रिपोर्ट स्टापलस के शो, ये हैं महबते में एक बार फिर से आपको मौत वाला ड्रामा देखने को मिल सकता है, जी हाँ, शो के आनवल ट्रैक में आप देखने वाले हैं, कि परम की आदत से परिशान होकर, पहुंच जाय का बाला सुसाइट करने, लेकिन कब और कैसे, ये पूरी जान पहले आपको शो के पिछले एपिसोड के बार में बता दें, जहां दिखाया गया कि इशिता एक बार फिर से रमन को समहलने में लगी होती है, तो वहीं सिम्मी आ जाती है, और वो देती है अपने घिनोने प्लैन को अंजाम, जहां वो सब के सामने रमन को पागल प्रूफ क करने, जी हां, एक लीडिंग वबसाइट की माने, तो शो में जल्दी आने वाला है एक बहुती बड़ा ट्विस्ट, जहां शो में बाला की मौत हो जाएगी, जिसके बाद अब शो में यह देखना होने वाला है काफ़ता मसेदा है, क्या कैसे इशिता बचाएगी अपने प कि अबस दक्रिप्रा. इश्रिता और रमन की कहानी में सब कुछ ठीक हो जाए ऐसा तो कभी नहीं हो सकता जी हाँ अब शो के कल के एपिसोड को देख लीजिए जहाँ सारे लोग मना रहे थे खुशिया तो वहीं सिमी ने दे दिया एक बार फिर से अपने प्लाइम को अंजाम और वो रमन को परिशान करने में हो गई काम्याब जिसके बाद आपने ये भी देखा कि कैसे सारे मीडियो वाले सामने ऐसा प्रिटेंड हो जाता है कि रमन पागल हो चुका है तो वहीं इशिता सम्हालती है अपने पती को और अब आपको बता दे कि शो के आने वाले ट्रैक में आप देखने वाले हैं कि अब जल्दी आने वाला है शो में एक बहुती बढ़ा ट्विस्ट जहां रमन और इशिता की हो जाएगी हालत खराब तो वहीं आप शो में भी देखने वाले हैं कि रमन पहुच जाएगा एश्रता को लेकर होस्पिटल जहां रमन के सामने आने वाला है एक बहुती बड़ा सच जिसके बाद अब शो में यह देखना होने वाला है काफिदा मज़दार क्या कौन सा सच आने वाला है रमन के सामने और क्या इस बार होने वाला है रमोन अश्रता का मिलन ये सब जानने की बंजे माइसाथ, फिलालक माश्रोमन मसितना ही और ये अपने प्रेविट वायचेम से जुई लिटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले हमारा चैनल टॉप न्यूज ज प्रेविट वायचेम से जानने की बंजे माइसाथ, फिलालक माइसाथ, फिलालक माश्रोमन में आपको आने वाले एपिशोर में खूप सारा ड्रामा देखने को मिलने वाला है, वहीं सिम्मी इसीता से कहती है कि चाहे वो कुछ भी कर ले, लेकिन वो रमन को पागल करके ही सिम्मी इस चाह प्रषितां के एक जाता है, जिसके बाद आने वाले एपिशॉर में आप देखेंगे कि कि सिम्मी इस चाह् elsud के बनाया ही और इसलिए नहां बनाहीं से कहती हैं छाल के लिए यह जिसके बच्छे का बाप है इसलिए लए नों stressingे इसनुक्र के और जाते हैं वहीं आपको बता दे रमन को कुछ भी याद नहीं है और इसलिए रमन को सिम्मी के इस चाल से बचाने के लिए इसीता रमन को सब कुछ याद दिलाने की कोशिस करती है जिसके बाद आने वाले एपिशोर में आप देख हैं कि रमन को सिंवी पर सक हो जाता है कि इस सब्वे किसी और का हात नहीं बलके सिंवी की चाल है जो रमन को करना चाती है बरबाद और इसलिए रमन सिंवी पर नज़र रखना सुरू कर देता है लेकिन आगे देखना और भी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि क्या इसीता रवन के सामने सिन्वी की असलत ला पाएगी जानने के लिए बने रहे हमारे साथ टॉप नीउस से आसिफ रह्मान की रिपोर्ट इसीता सिम्मी के खिलाब चाल में कामयाब हो जाती है आपको बता दे इसीता सिम्मी की नई चाल को बरबात कर देती है जिसके बाद सिम्मी गुसे में आकर भला हॉस के सामने इसीता से अपनी चाल के बारे में बता देती है और जब सिम्मी इसीता से सब के सामने लड़ाई कर रही होगी तब ही वहाँ पहुच जाएगा रमन और सुन लेगा सिम्मी की बाते जिसके बाद खबर ये भी आ रही है कि इसी के साथ रमन को पता चल जाएगा कि उसके साथ जो भी कुछ हो रहा है उसमें किसी और का हाथ नहीं बलके सिम्मी का है और फिर क्या रमन को लगेगा जटका और रमन हो जाएगा बेहोश खबरों की माने तो ही रमन को बहुत जल याद दास आ जाएगा बापस होई आने वाले एपिशोर में देखने को मिलेगा की और इसी के साथ कहानी में आएगा मेजर टूइश्ट जहां रमन को आजाएगा सब कुछ याद फिर रमन सिम्मी को कर देगा घर से बेगा लेकिन अब आगे देखना हो जाएगा काफी जादा मज़दार की कैसे होगा और क्या सिम्मी इस बार फज जाएगी रमन के हाथो या फिर चलेगी कोई नहीं चाल इस सेरियल के हर अपडेट के लिए बने रही हमारे साथ टॉप नीउस से आसिफ रहमान की रिपोर्ट लेकिन क्या है वो चाल ये बताने से पहले बता देते हैं क्या कुछ चल रहा है अब तक शो में वहीं अब तक आपने देखा कि किस तरह से इसीता से राइना कर रही होती है कि रमन ने किया है किसी सक्स का खून और इसलिए राइना करवाना चाहती है रमन से कुछ ऐसा जिसके वज़े से रमन हो रहा है पागल वहीं आने वाले एपिशोड में आप देखेंगे कि इसीता को लग जाएगा पता की रहे नहीं है वो औरत जो सिम्मी के हाथ की कत्पितली बनी हुई है जो कर रही है रमन को पागल जिसके बाद इसीता बचा लेगी एक बार फिर रमन को रैना के माया जाल से लेकिन आपको बता दे आगे आगे आप देखेंगे कि खबरे ये भी आ रही है कि परम के हाथों हो जाएगा बाला का खूल जिहां जिसके बाद बाला की हो जाएगी मौत और इस हाथसे से एक बार फिर कहानी पूरी तरह बदल जाएगी लेकिन अब देखना हो जाएगा काफी मजदार की इसी के साथ अब कहानी में कौन सा नया मौर आता है इस सीरियल के हर अपडेट के लिए बने रहे हमारे साथ टॉप नियूज से आसिफ रह्मान की रिपोर्ट थरोपड़के लेकिन पहरे से समयाजा तरह बने अबर जाएगे लिए घरको झाल जाएगे लिए लिए बने मज़ आपडेट खाने प्राप नियूज से टीकर वर्डेट। ये हैं मौबते की कहानी में कब क्या हो जाए ये कभी नहीं खा जा सकता जी हाँ अब शो के कल की एपिसोड को देख लीजिए जहां इश्रिता को लग रहा था कि वो सब कुस ठीक कर देगी तो वहीं सिम्मी एक बार फिर से पहुँच जाती है और वो सब के सामने ऐसा प्रूब कर देती है कि रमन पागल हो रहा है और वो चीजे भूरने लगा है तो वहीं आपने ये भी देखा कि कैसे इश्रिता अपने पती यानि की रमन को समालती है जिसके बाद अब आपको बता दे कि शो के आज के पिसोड में आप देखने वाले हैं कि इश्रिता की गारी का हो जाएगा ब्रेक फेल जहां सिमी पहुच जाएगी रमन को बताने और वो कर देगी रमन को एक बाद फिर से परिशान तो वहीं आप शो में भी देखने वाले हैं कि इश्रिता पहुच जाएगी भला हाउस जहां मिसेस भला उन से पूछते भी नज़र आएगी या अखिर उसने जूट क्यू बोला तो वहीं आप ये भी देखने वाले हैं कि रमन और श्रिदा एक बार फिर से हो जाएंगे परिशान और रमन भूल जाएगा कि उसे किस ने बताया था श्रिदा के बारे में जिसके बाद अब शो में ये देखना होने वाला है काफिर मज़दार कि अकिर कैसे हिश्रता बचाएगी अपने पती को और क्या सिम्मी का सच इस बार आएगा रमन के सामने ये सब जानने के लिबन रहे बाद साथ फिलालक माश्रोरम बस इतना ही और भी अपने फेवेट वा क्या है क्यों ठाएगी अपना कि अजिसए है